Hello everyone, welcome back to my channel. I hope you all are doing well. मैं हूं Pragati. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं Christmas से रिलेटेड कुछ डेकोरेटिव आइटम, जैसे कि christmas tree और सेंटा, और ये अलग अलग टाइप के christmas tree जैसे आप देख रहे हैं ये वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। तो चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फर्स्ट christmas tree को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये ग्रीन कलर का ए फोर साइज़ का पेपर लिया है और इसको मैंने तीन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है, यानी कि बिल्कुल तीन बराबर भागों में बांट लिया है और इसी से हम अपना christmas tree बनाएंगे। और जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, जिस तरीके से मैं पेपर को फोल्ड कर रही हूँ उसी तरीके से आपको पेपर को फोल्ड करना है पूरा नीचे तक। यहाँ पर मैंने लाइट ग्रीन कलर के पेपर का यूज़ किया है, आप चाहें तो डार्क ग्रीन कलर के पेपर को भी ले सकते हैं। आप अगर डार्क ग्रीन कलर का christmas tree बनाना चाहते हैं तो उसी कलर का ले सकते हैं। मेरे पास यहाँ पर लाइट ग्रीन कलर का पेपर अवेलेबल था तो मैं उसी से christmas tree आपको बनाना बता रही हूँ। इसी तरीके से हम बाकी पेपर्स को भी फोल्ड कर लेंगे और एक साथ दो पेपर्स को हम एक तरीके से एक साथ जॉइंट कर लेंगे, जैसे कि मैं आपको यहाँ पर पिक्चर वीडियो में दिखा रही हूँ। और नीचे से भी हम यहाँ से जॉइंट कर लेंगे, जिससे कि अगर हम उसको थोड़ा सा भी फैलाएंगे तो हमारा नीचे से वो जो ट्री है वो खुलेगा नहीं। उसके बाद हम और दो छोटे साइज़ के पेपर को लेकर कट कर लेंगे और छोटे साइज़ के फ़ैन इस टाइप के दो और बना लेंगे। यहाँ पर जो christmas tree मैंने आपको बनाना बताया है ये मैंने बहुत ही ईजी और सिंपल तरीके से बनाया है। इसको आप अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो उनको भी आप सिखा सकते हैं और उनको स्कूल के लिए Christmas डे वाले दिन इस टाइप का christmas tree बनाना सिखा सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पर ये कार्डबोर्ड लिया है और इसमें से हम एक पतली सी लंबी सी स्ट्रिप्स को कट कर लेंगे, जिससे कि हम अपना बेस रेडी करेंगे ट्री को बनाने का। और इस पूरे ट्री को चिपकाने के लिए मैंने यहाँ पर डबल टेप का यूज़ किया है। अगर आपके पास डबल टेप अवेलेबल नहीं है तो आप फेविकॉल का यूज़ भी कर सकते हैं, उससे भी ये बहुत जल्दी और ईजिली चिपक जाएगा क्योंकि ये पेपर से बना हुआ है। ट्री का साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग छोटा या बड़ा बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने आपको इस साइज़ का ट्री बनाना बताया है। अगर आप चाहते हैं तो इससे छोटा या बड़ा ट्री भी आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। सेम इसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए एक के ऊपर एक हमने जो ये लीव्स बनाई हैं इनको इस पर चिपका देंगे और हमारा ट्री बनकर रेडी हो जाएगा। अगर आपके पास ग्रीन कलर का ए फोर साइज़ का पेपर अवेलेबल नहीं है तो उसके लिए आप वाइट रंग का ए फोर साइज़ का पेपर ले सकते हैं और उसको ग्रीन कलर से जो वाटर कलर आते हैं उसको ग्रीन कलर से पेंट कर कर उससे भी आप christmas tree बना सकते हैं। अब हमारी ट्री के नीचे की जो ये स्टिक है जो दिख रही है इसको हम डार्क ब्राउन कलर का कर देंगे, जो देखने में काफ़ी अच्छी लगेगी। और इसके ऊपर जो ट्री के ऊपर हम एक स्टार लगाएंगे, उसको मैंने सिल्वर कलर का स्टार लिया है जो ग्लिटर पेपर आता है, और इस स्टार को मैंने ड्रॉ किया है और उसके बाद कट कर लिया है और इसको भी डबल टेप की हेल्प से मैंने यहाँ पर चिपका दिया है। और अब हम यहाँ पर थोड़ा सा डेकोरेट कर लेंगे christmas tree को। अगर आपके पास थर्माकोल हैं, बॉल्स आती हैं जो थर्माकोल्स की, उनका यूज़ कर सकते हैं, वरना आपके पास कोई स्टोन हो, मोती हो, उनको आप इस पर लगाकर थोड़ा सा christmas tree को डेकोरेट कर लेंगे अपने अकॉर्डिंग। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ इस ट्री का फाइनल लुक।
अब हम चलते हैं सेकेंड christmas tree को बनाने के लिए। इसके लिए मैंने बहुत ही सिंपल और इजी वे को यूज़ किया है। इसके लिए मैंने सेम उसी तरीके से ग्रीन कलर का ए फोर साइज़ पेपर लिया है और उसको फोल्ड कर दिया है। जैसे कि आपने पहले वीडियो देखा है, सेम उसी प्रोसीजर को फॉलो करेंगे और ऊपर एक स्टार लगा देंगे और बीच बीच में स्टोन लगा देंगे और नीचे की स्टिक के लिए मैंने आइसक्रीम स्टिक का यूज़ किया है। और जो ये ट्री है हमारा दो मिनट में बनकर रेडी हो जाता है। तो आइए अब चलते हैं हमारे थर्ड नंबर के christmas tree को बनाने के लिए। ये भी बहुत इजी और बहुत जल्दी बन जाता है। इसके लिए भी मैंने same A four size paper का यूज़ किया है और उसको फोर पार्ट में फोल्ड कर लिया है और उसकी इसी तरीके से स्ट्रिप्स में कट कर लिया है। कट करने के बाद हम दो स्ट्रिप्स को एक साथ लेंगे और उसको इस तरीके से एक बार फोल्ड करेंगे, फिर सेम उसी तरीके से दूसरी बार फोल्ड करेंगे, जिससे कि जो हम हम पेपर को कट करेंगे तो वो जल्दी हो जाएगा। और जो पेपर हमने फोल्ड किया इसको हम सीज़र की हेल्प से इस तरीके से लंबा लंबा स्टेप्स में कट कर लेंगे, जिससे कि हमारा christmas tree का जो लुक है वो रेडी हो जाएगा। जो कटिंग वाला प्रोसेस है कंप्लीट होने के बाद मैं आपको ये पेपर खोल के दिखाऊंगी कटिंग करने के बाद ये कैसा लगेगा। तो देखिए, जैसे छोटी छोटी घास होती है, सेम उसी तरीके से ग्रीन कलर की घास होती है, उ, उसी टाइप का ये पैटर्न हमारा बन के रेडी हो गया है। तो इसको ट्री का लुक देने के लिए हम यहाँ पर अब एक पेंसिल का यूज़ करेंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, और थोड़े थोड़े पार्ट को हम इस तरीके से फोल्ड करते जाएंगे। सारे स्टेप्स को हम इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लेंगे और उसके बाद अब हम चलिए चलते हैं, अब हम christmas tree का जो बेस है वो रेडी कर लेते हैं। इस तरीके से मैंने यहाँ पर ही ए फोर साइज़ का वाइट रंग का पेपर लिया है और इसको कोन शेप में फोल्ड कर लिया है और नीचे से भी पूरा बेस को रेडी करने के लिए हमने यहाँ पर उसको नीचे सीज़र की हेल्प से कट कर दिया है, जिससे कि एक हमारा जो बर्थडे कैप होता है उसी का शेप हमको मिल गया है। और हम सारे स्ट्रिप्स को एक एक करके इसी तरीके से जो ये कोन है इसमें चिपका लेंगे। और अगर आप ये वाइट रंग का जो कोन का यूज़ किया है मैंने, जो मैंने ए फोर साइज़ पेपर से बनाया है, अगर आप वो नहीं बनाना चाहते हैं और अगर आपके पास कोई पुराना बर्थडे कैप, बच्चों का जो पुराने बर्थडे कैप होते हैं उसका यूज़ भी कर सकते हैं आप, उसके ऊपर भी इस तरीके से इस स्ट्रिप को चिपका सकते हैं। और इस कोन पर स्ट्रिप्स को अच्छे से चिपकाने के लिए हम यहाँ पर बीच बीच में सीज़र से थोड़ा सा स्लिट लगा लेंगे, जिससे कि कोन पर ये स्ट्रिप्स हैं जो अच्छे से चिपक जाएं। और सेम इसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए हम पूरे कोन को कवर कर देंगे। और इसके नीचे के बेस को रेडी करने के लिए आपके पास जो भी स्टैंड अवेलेबल हो आप ले सकते हैं। और अगर आपके पास कोई भी स्टैंड नहीं है तो उसके लिए आप जो प्लास्टिक की वाटर बॉटल होती है या कोल्ड ड्रिंक की कोई भी खाली बॉटल होती है उसका यूज़ कर सकते हैं। और ट्री के ऊपर वाले पार्ट को कवर करने के लिए मैं यहाँ पर ये रेड कलर के पेपर स्टार को लगा दूँगी। आप चाहें तो स्टार का कलर चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर रेड कलर, के लगाया है मैंने, आप गोल्डन कलर या सिल्वर कलर का स्टार भी लगा सकते हैं। और उसके बाद मैंने यहाँ पर ये थर्माकोल बॉल्स का यूज़ किया है और ये बहुत ही लाइट वेट होती है तो बहुत ईजिली इसमें चिपक जाती हैं। और जगह जगह बीच में डेकोरेशन के लिए हम इनको यहाँ पर चिपका देंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो थर्माकोल बॉल्स को लगाने के बाद हमारा ट्री बनकर बिल्कुल रेडी हो जाए। स्टैंड के लिए मैं यहाँ पर देखिए इस टाइप की जो प्लास्टिक बॉटल है उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से इस ट्री को इस पर रख सकते हैं। तो आप देखिए ट्री का फाइनल लुक। फोर्थ वाले christmas tree को बनाने के लिए हम ग्रीन कलर की ग्लिटर शीट का यूज़ करेंगे और नीचे के बेस को रेडी करने के लिए हमने ये बॉटल में ब्राउन कलर का पेंट किया है और ये मैंने एक लिया है कार्डबोर्ड, इसको हम सर्कल शेप में कट कर लेंगे या फिर आप स्क्वायर शेप भी ले सकते हैं। कट करने के बाद हम जो ग्लिटर वाली शीट है इसको हम कोन शेप में बनाकर रेडी कर लेंगे। और इस ग्लिटर शीट को चिपकाने के लिए मैंने यहाँ पर फेविकॉल का यूज़ नहीं किया है क्योंकि उससे ये शीट चिपकती नहीं है। यहाँ पर मैंने ग्लू गन का यूज़ किया है। जो सर्कल हमने कट किया था कार्डबोर्ड का, उस पर हम बॉटल को चिपका लेंगे और ब्राउन कलर का पेंट कर देंगे। आप चाहें तो पेंट को इग्नोर भी कर सकते हैं क्योंकि हम यहाँ पर नीचे कॉटन लगाएंगे। जो हमारा ये ग्लिटर वाला कोन है इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको हम कट कर देंगे। और मैंने यहाँ पर ये मल्टी कलर की लेस का यूज़ किया है, इसको हम पूरे कोन पर थोड़े थोड़े गैप में इसी तरीके से चिपका लेंगे। और इस christmas tree का जो आगे वाला पार्ट है वो शूट नहीं हो पाया था, उसको आप इग्नोर करें। लास्ट में मैंने यहाँ पर नीचे के बेस में कॉटन लगा दी है और मेरे पास ये कीरिंग से निकले हुए छोटे छोटे टेडी बियर्स थे वो मैंने नीचे रख दिए हैं और थोड़े से मोती लगा दिए हैं और ऊपर एक गोल्डन कलर का स्टार लगा दिया और प्लास्टिक बॉटल के ऊपर इस ट्री को रख दिया है। तो हमारा ये ट्री कंप्लीट हो गया। और लास्ट हम बना रहे हैं सेंटा का फेस और ये भी मैंने बहुत ईजी तरीके से बनाया है। यहाँ पर मैंने एक रेड कलर का पेपर लिया ए फोर साइज़, उसको कोन शेप में बना लिया है और एक ब्लैक कलर के स्ट्रिप को कट करके नीचे लगा दिया है जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। और ये ग्रीन कलर का स्क्वायर कट करके ये मैंने नीचे लगा दिया है। उसके बाद हम लेंगे कॉटन और कॉटन को इस कैप में ऊपर की तरफ लगा देंगे और उसी के नीचे हम अब सेंटा का फेस बनाएंगे। जो कोन का ऊपर वाला पार्ट है उसमें हम कॉटन की बॉल बना के ऊपर चिपका देंगे। और फेस बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये स्किन कलर का पेपर लिया और उसको यू शेप में कट करके चिपका दिया है। और आइज़ के लिए मैंने यहाँ पर गुगली आइज़ का यूज़ किया है। आप चाहें तो पेपर से या स्केच पेन से ब्लैक कलर की आइज़ को बना सकते हैं। और नीचे और फेस को कंप्लीट करने के लिए कॉटन को आप किसी भी शेप में कट करके, जो कि थोड़ा सा दाढ़ी का लुक देंगे, उस तरीके से कट करके आप यहाँ पर चिपका सकते हैं और एक फेस का लुक दे सकते हैं। ये जो साइड का ये ब्लैंक एरिया है इसमें भी हम थोड़ी सी कॉटन लगा देंगे जिससे कि पूरा एरिया कवर हो जाएगा। अब हम सेंटा के फेस में एक रेड कलर की नोज़ लगा देंगे। तो देखिए कितने इजी और सिंपल तरीके से हमारा सेंटा का फेस बन के रेडी हो चुका है।